नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल GYAN LO में। आज हम सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर टू। तो चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। इसके अंदर हमें क्या दिया गया है, A B C D is a rhombus. तो यहाँ पर ए बी सी डी एक रोम्बस दी गई है, पहले क्वेश्चन में भी हमने देखा था। और पी क्यू आर एस जो है उसके मिड पॉइंट्स दिए गए हैं इन साइड्स के, यानी कि जो ए बी है उसका पी पॉइंट दिया गया है मिड पॉइंट, जो बी सी है उसका क्यू जो है मिड पॉइंट है, सी डी का आर है और डी ए का एस है। ये इनके मिड पॉइंट दिए गए हैं इन साइड के। हमें क्या बताना है कि जो पी क्यू आर एस है, अब ये देखिए अंदर से पी क्यू जो मिड पॉइंट को मिलाकर हम बनाते हैं, पी से क्यू, क्यू से आर, आर से एस, इन सबको मिला दें तो ये जो हमारे पास क्वाड्रिलेटरल बनती है चार साइड वाली, ये हमें प्रूव करना है कि ये रेक्टेंगल है। तो रेक्टेंगल प्रूव करने के लिए हमें क्या कर, प्रूव करना होगा कि अंदर ये जो एंगल है, एक तो ये 90 डिग्री के हैं, ये हमें बताना होगा, और ये जो साइड है ये बराबर हैं, यानी कि जो अपोजिट साइड है वो बराबर हैं, तो वो हमें बताना होगा। तो चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ सबसे पहले जो हमें दिया गया है वो चीज़ हम ले लेते हैं, और अकॉर्डिंग टू जो मिड पॉइंट थ्योरम है तो वो भी हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे। जैसे ए बी का जो मिड पॉइंट पी है, बी सी का मिड पॉइंट क्यू है, पी से क्यू को मिलाएं। अगर इस ट्रायंगल में देखें ए बी सी ट्रायंगल के अंदर, ये हमने पहले क्वेश्चन में भी देखा था, ट्रायंगल ए बी सी में मिड पॉइंट थ्योरम के अकॉर्डिंग जो पी क्यू है वो पैरेलल आ जाती है ए सी के। यहाँ पर देखिए पी क्यू जो है ए सी के पैरेलल है, और यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं, जो पी क्यू है वो किसके बराबर है, हाफ ए सी के बराबर है। तो ऐसा लिख सकते हैं अकॉर्डिंग टू मिड पॉइंट जो थ्योरम थी, ये जो है दोनों पैरेलल हैं और पी क्यू जो है इसके हाफ के बराबर है, इस ए सी के साइड के, यानी कि ए बी सी ट्रायंगल में देखें इस साइड के ये हाफ के बराबर है। इतना क्लियर है। इसी तरह से अगर हम ट्रायंगल देखें ए डी सी, ये वाली ट्रायंगल देखें ए डी सी, ये ऊपर वाली ट्रायंगल ले लें, तो जो एस आर है वो ए सी के पैरेलल है। यहाँ पर ऐसे लिख सकते हैं S R parallel A C है, और क्या लिख सकते हैं, जो एस आर है वो किसके बराबर होगी, हाफ ए सी के बराबर। यहाँ पर भी इसी तरह से करेंगे, ये इसके बराबर हो जाएगा। अगर इसको हम फर्स्ट मान लें और इसको सेकंड मान लें, तो ये जो राइट हैंड साइड है दोनों के बराबर है, यानी कि पी क्यू जो है आर एस या एस आर के बराबर आ जाती है। पी क्यू जो है आर एस के बराबर आ गई। इसका मतलब क्या है कि जो पी क्यू ये वाली साइड है इस साइड के बराबर है, तो पी क्यू जो है आर एस के बराबर आ गई। या कहें कि इस तरह से कह लें कि जो पी क्यू है पैरेलल जो है आर एस के आ गई। यहाँ से देख लें, इनसे देख लें तो राइट हैंड साइड ए सी है, तो ये पी क्यू आर एस के या एस आर के पैरेलल आ गई। तो ये दोनों चीज़ें यहाँ से आ जाती हैं। अब यहाँ पर एक पेयर हमें मिला जो पी क्यू आर एस है इस क्वाड्रिलेटरल का जो अपोजिट साइड है वो पैरेलल मिली, यानी कि यहाँ पर हम क्या कह सकते हैं फ़िलहाल जो पी क्यू आर एस है वो क्या है, अभी एक पैरेललोग्राम है, अभी इतना कह सकते हैं क्योंकि अपोजिट साइड इसकी पैरेलल मिले।
तो यहाँ पर अगर हम इसकी बात करें जो A B C D rhombus है, यानी कि ये बाहर वाली A B C D rhombus क्या होता है, उसकी चारों साइड बराबर होती है, जैसे ए बी बी सी के बराबर, बी सी सी डी के, सी डी डी ए, यानी चारों साइड बराबर होती हैं। तो अगर हम रोम्बस की बात करें तो यहाँ पर हम ले लें कि जो A B C D rhombus है वो हमने ले लें, जो हमें गिवन है ये क्वेश्चन में कि एक रोम्बस है, ये दी गई है। तो यहाँ पर जो ए बी है वो किसके बराबर आ जाती है, वो बी सी के बराबर है। कोई भी साइड किसी के भी बराबर ले सकते हैं। ऐसा कह सकते हैं अगर आप हाफ ए बी कहें तो वो हाफ बी सी के बराबर होगी, इतना भी क्लियर है। अब हमें पता है पी जो है इसका मिड पॉइंट है, यानी कि आधा है अगर हम पी पर देखें, यानी कि ए पी जो है पी बी के बराबर है, ये कह सकते हैं। या ऐसा कह सकते हैं कि अगर ए बी का आधा कर दें तो वो पी बी के बराबर होगा, तो ये हम लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। इसी तरह से ये बी सी का अगर हम आधा कर दें तो वो बी क्यू के बराबर होगा, ये भी हम कह सकते हैं, यानी कि पी बी बी क्यू के बराबर है। अगर हम यहाँ पर एंगल ले लें, मान लीजिए यहाँ पर एंगल हम इस तरह से एंगल मान लें कुछ, यहाँ पर एंगल मान लेते हैं, यहाँ पर हम मान लेते हैं कि जो ये है वन एंगल, यहाँ पर ये टू मान लें, ये थ्री मान लें, यहाँ फोर मान लें, इस तरह से एंगल मान लें कुछ अभी। तो ये जो थ्री एंगल है और ये फोर एंगल है, ये बराबर लिख सकते हैं यहाँ से थ्री एंगल फोर एंगल के बराबर। क्यों? देखिए बी क्यू जो है पी बी के बराबर आ गई, इसके सामने वाला एंगल और इसके सामने वाला एंगल दोनों बराबर होंगे, यानी कि एंगल थ्री जो है एंगल फोर के बराबर होगा। अपोजिट जो साइड, जो इक्वल साइड होते हैं उनके अपोजिट एंगल भी बराबर होंगे, तो ये हमारे पास आ जाता है। अब यहाँ पर हम ट्रायंगल ले लेते हैं, जो ए पी एस ये वाली ट्रायंगल है और जो सी क्यू आर ये वाली ट्रायंगल है, क्योंकि हमें ये साइड्स चाहिए ना, तो इसलिए हम ये ट्रायंगल ले रहे हैं। तो ए पी एस ले ली हमने और जो दूसरी ट्रायंगल ली वो क्या ली, सी क्यू आर ले ली। अब यहाँ पर देखिए ए पी जो है सी क्यू के बराबर है, ए पी सी क्यू के बराबर होगा, क्योंकि जो देखिए बी पी जो है बी क्यू के बराबर है, यानी कि ए बी का हाफ है, ए पी पी बी के बराबर है। ये जो मिड पॉइंट है हाफ हाफ इसने डिवाइड कर रखी है, रोम्बस की चारों साइड बराबर है, उनका हाफ करेंगे तो वो भी बराबर होंगी। तो यहाँ पर हम ए पी को इस सी क्यू के बराबर लिख सकते हैं क्योंकि हाफ है। इसी तरह से ए एस को हम सी आर के बराबर लिख सकते हैं, इसको जो है इसके बराबर लिख सकते हैं, क्योंकि ये भी रोम्बस की साइड का हाफ है, ये भी रोम्बस की साइड का हाफ है, तो ए एस को सी आर के बराबर लिख सकते हैं। पी एस को हम क्यू आर के बराबर लिख सकते हैं, क्यों? क्योंकि ये पैरेललोग्राम थी, हमने बताई थी, देखिए यहाँ पर, तो इसकी अपोजिट साइड जो है बराबर है, तो ये हम लिख सकते हैं। अब इनसे अगर हम देखें दोनों ट्रायंगल जो कॉन्ग्रुएंट हो जाती हैं ए पी एस और सी क्यू आर, अगर ये कॉन्ग्रुएंट हो जाती हैं तो ये जो एंगल वन है यहाँ पर इस एंगल के बराबर हो जाएगा।
तो ये दोनों हमने कंकुरेंट प्रूव की, तो एंगल वन जो है एंगल टू के बराबर होगा, क्योंकि इसके सारे पार्ट कोरस्पॉन्डिंग पार्ट जो हैं वो बराबर होंगे। यहाँ पर एंगल वन टू के बराबर आ गया, एंगल थ्री फोर के बराबर आ गया। ध्यान दीजिए वन टू के बराबर आ गया, थ्री फोर के बराबर आ गया। अब इस पूरे एंगल की तरफ ध्यान दीजिए, इस पूरे एंगल की तरफ, ये पूरा एंगल अगर एक हॉरिजॉन्टल लाइन पर देखें तो पूरा एंगल ही कितने के बराबर होता है, 180 डिग्री पर। तो अगर हम इन तीनों एंगलों को जोड़ दें, वन को, थ्री को और ये जो बीच वाला एंगल है, तो वो किसके बराबर होगा, 180 डिग्री के। तो यहाँ पर हम ले लेते हैं कि जो एंगल वन है प्लस जो एंगल थ्री है प्लस ये एंगल एस पी क्यू, ये वाला बीच वाला एंगल एस पी क्यू, ये किसके बराबर होगा, 180 डिग्री के। इतना क्लियर है। अब यहाँ पर भी ये वाला एंगल ले लेते हैं, ये पूरा भी कितने के बराबर होगा, 180 के, यानी कि टू फोर और आर क्यू पी या पी क्यू आर कह लीजिए। तो ये जो है हमारा two plus angle four plus यहाँ पर ये क्या आ जाएगा, एंगल पी क्यू आर, ये भी किसके बराबर होगा, 180 डिग्री के। इसकी राइट हैंड साइड और इसकी राइट हैंड साइड देखें दोनों बराबर है, इनको बराबर पुट कर सकते हैं, इसको और इसको बराबर पुट करेंगे, एंगल थ्री फोर के बराबर है, वन टू के बराबर है, यानी कि इसको हम फोर पुट कर सकते हैं, इसको टू पुट कर सकते हैं, ये तो कैंसिल आउट हो जाएंगे जब हम बराबर पुट करेंगे। क्या बचा, ये बचा हमारे पास, यानी कि एंगल जो है एस पी क्यू जो है एंगल पी क्यू आर के बराबर हमारे पास बचा, ये चीज़ बचा। तो ये कहता है कि ये जो है एस पी क्यू, ये जो है हमारा पी क्यू आर, ये दोनों एंगल बराबर हैं, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल जो वन और थ्री के बीच में और टू फोर के बीच में, ये दोनों बराबर हैं। पी जो है आर क्यू के पैरेलल है, ये भी हमें पता है। तो इसका मतलब क्या है कि जो ये पी और जो ये क्यू एंगल होगा, इन दोनों का जोड़ 180 डिग्री होना चाहिए। कोई भी क्वाड्रिलेटरल है उसके जो साइड वाले ये एंगल होंगे 180 डिग्री होगा। तो यहाँ पर लिख लेते हैं जो एंगल एस पी क्यू है और एंगल पी क्यू आर है, इनका दोनों का जोड़ कितने के बराबर होना चाहिए, 180 डिग्री के। लेकिन ये तो दोनों बराबर हैं, बराबर हैं यानी कि अगर एक एंगल यहाँ पर निकालेंगे आप, चाहे पी क्यू आर निकाल लें चाहे एस पी क्यू निकाल लें, वो क्या आएगा, 90 डिग्री आएगा। अगर ये जो है 90 डिग्री है तो ये भी 90 डिग्री है, तो 90 90 डिग्री पर है। इसका मतलब क्या है, जो पी क्यू आर एस जो पैरेललोग्राम तो है और उसका जो एंगल है 90 डिग्री पर है, तो पी क्यू आर एस क्या बन गई, एक रेक्टेंगल बन गई। तो इस तरह से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल GYAN LO पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।